Hello students, welcome to study 24। तो वही 2023 एमटीएस का सेकंड डीवी का नोटिस भी आपके सामने आ चुका है। कल हम लोगों ने डिस्कस करा था जूलॉजिकल वाला, जो जूलॉजिकल पार्क है वहां का नोटिस आपका आया था न्यू दिल्ली का, और ये फिर से आपका दिल्ली का देखिए एनआर रीजन एलोकेशन भले लेट में दे, लेकिन ये अपने जो डीवी के हैं डीवी बहुत जल्दी से करा लेता है। देखिए अभी 2022 में भी कम से कम 13 से 14 डिपार्टमेंट्स का हो चुका है, भले ही एलोकेशन आपका ना आया हो, लेकिन डिपार्टमेंट्स काफ़ी ज़्यादा डीवी उनके हो चुके हैं। और अभी भी सेकंड दिल्ली का फिर से डिपार्टमेंट का आ गया है। ये आपका आया था कल 27 तारीख को। ये क्या है आपका प्रोविजनल ऑफर लेटर, इसमें आपका ज्वाइनिंग के लिए भी बताया गया है, डीवी के लिए भी बताया गया है। पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा, जिनका भी ये है अच्छे से समझिएगा क्या क्या चीज़ें आपको लेकर जानी है, और बाकी बच्चे भी देखेंगे भाई हो सकता है उनके भी डॉक्यूमेंट्स इसी तरीके से आए, मतलब डीवी का नोटिस इसी तरीके से आए, तो उन्हें क्या क्या चीज़ें लेकर जानी होती हैं, तो हम लोग देख लेते हैं। ये पीडीएफ आपको मैं टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर कर दूंगी, आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है टेलीग्राम ग्रुप की, आप उसमें ऐड हो जाइएगा। कोई भी क्वेरी रहती है इस नंबर पर आप कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, साइड में मैं लगा दे रही हूँ यहाँ पर। हाँ, तो ये आपका कहाँ का है देखिए, Ministry of Health and Family Welfare की तरफ से Department of Health and Family Welfare मिला है। 27 दिसंबर को न्यू दिल्ली का आपका ये नोटिस है, कल आया था आपका। यहाँ पर इनका टू के बाद नेम लिखा है जिनको ये भेजा गया है। सब्जेक्ट क्या है आपका, सब्जेक्ट देखिए, ये provisional offer of appointment letter है for the post of MTS, ठीक है, हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर में। यहाँ पर आपका ये प्रोविजनल ऑफर लेटर है 2023 conducted by SSC. Dear candidate, I am directed to state that consequent upon qualifying MTS and Havaldar examination 2023 and on the recommendation of the Staff Selection Commission आपको ये डिपार्टमेंट मिला है, ये चीज़ लिखी है। The offer of appointment is purely provisional है, subject to your being found suitable for appointment in government service and subject to the verification of your character and antecedents. आपके कैरेक्टर वगैरह का, पुलिस वेरिफिकेशन, ये सारी चीज़ें आपकी होंगी, मेडिकल वगैरह। जब सब कुछ सही होगा तभी आपको प्रॉपर एक ज्वाइनिंग लेटर भेजा जाएगा। ये एक प्रोविजनल है, ठीक है। In case your character and antecedents is found not satisfactory, तो आपको क्या करा जाएगा, is found to have been suppressed in the attestation form submitted by you. अगर आपने अटेस्टेशन फॉर्म में कोई भी ऐसी चीज़ फिल करी है जो फेक है, गलत है, आप कोई चीज़ छुपाने का कोशिश कर रहे हैं, तो आपका क्या करा जाएगा, legal action as per provisions of Indian Penal Code IPC, फिर आपको लीगल एक्शन किया जाएगा। As deemed fit may also be taken as a consequence. फिर आपको उसके कॉन्सिक्वेंसेस देखने पड़ेंगे अगर आपने कोई भी फॉल्स चीज़ भर रखी है या कैरेक्टर आपने जो बताया है वैसा नहीं निकला है। एंड इसके साथ आपका सारी चीज़ें आई हैं, अटेस्टेशन फॉर्म वगैरह, उसमें आपको बिल्कुल सही सही सारी डिटेल्स फिल करनी है आपकी फर्दर प्रोसेस के लिए, पुलिस वेरिफिकेशन के लिए।
और चीज़ें जो आपकी वेरीफाई होंगी वो उसी अटेस्टेशन फॉर्म से वेरीफाई होंगी, ठीक है। नेक्स्ट है this offer of appointment is further subject to document verification, producing a medical certificate of fitness from doctor Ram Manohar Lohia hospital. देखिए दिल्ली में जिनका भी होता है सभी का राम मनोहर लोहिया आरएमएल हॉस्पिटल में ही आपका मेडिकल होता है, तो आप वहां से करवाएंगे, मेडिकल आपका होगा, ठीक है। You are requested to report to under secretary department of health and family welfare New Delhi from twenty eighth December to fifth January. यहाँ पर आपको पहुंचना है। देखिए कब पहुंचना है, अट्ठाईस दिसंबर से अट्ठाईस दिसंबर से पाँच जनवरी के बीच में, ठीक है। इतना आपको टाइम पीरियड मिला है, अट्ठाईस दिसंबर से पाँच जनवरी तक आपको यहाँ पर पहुंचना है। और क्या बताया गया है, एड्रेस वगैरह दे रखा है कि यही आपका ministry of health and family welfare, Nirman Bhavan, Azad road, New Delhi, ये सारी चीज़ें आपकी दे रखी। Along with this letter for DV, DV के लिए आपको कब जाना है, अट्ठाईस से पाँच तक। आप अट्ठाईस को भी जा सकते हैं, पाँच मैक्सिमम है, अट्ठाईस मिनिमम है। अट्ठाईस से स्टार्ट होके पाँच को आपका डीवी होगा यहाँ तक आपका। फिर इसके बाद आपका क्या दे रखा है, you will have to submit copies of various documents as mentioned in para sixteen point two of SSC notification. जो भी आपका जो documents होते हैं वो आपको लेकर जाने हैं सारी चीज़ें। और आपको क्या है, फिफ्थ वाला पॉइंट देखते हैं, subject to verification of documents mentioned in para sixteen point two में बताया गया है। And havildar examination you will be you will be sent for medical examination. आपको भाई भेजा जा रहा है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल में कि भाई अपना मेडिकल कराइए, ठीक है। You are required to bring along two attestation forms and character certificate both in original separately. यानी कि अटेस्टेशन फॉर्म आपका जो इनके, इनके साथ भेजा है इन्होंने पीडीएफ के साथ, एक ही कॉपी है, आपको दो कॉपीज निकलवानी है, दोनों को प्रॉपर फिल करना है। ये नहीं कि एक फिल कर लिया और फिर उसकी फोटो कॉपी करा ली, ऐसा नहीं करना है। प्रॉपर आपको फिल करना है वो अटेस्टेशन फॉर्म और कैरेक्टर भी दो बनेंगे, ये नहीं कि एक कैरेक्टर की फोटोकॉपी करा ली, दोनों ओरिजिनल होने चाहिए, अटेस्टेशन फॉर्म भी और कैरेक्टर भी, ठीक है। इन्होंने सब मेंशन कर रखा है। Duly filled in and signed by the appropriate authorities wherever necessary. You are also required to produce the original certificates regarding date of birth, education, यानी आपको वही एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो बेसिक documents आपके होते हैं, टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की, जो भी आपकी हायर क्वालिफिकेशन है, ठीक है, कास्ट सर्टिफिकेट है, S C S T O B C या जो भी आपका है, and any other relevant documents along with two sets of their self attested, यानी कि ये एक ओरिजिनल आपके सभी documents लेकर तो जाने हैं आपको, और फिर उसके बाद दो फोटो कॉपी सेट कराने हैं और उनको सेल्फ अटेस्ट करना है। सेल्फ अटेस्ट कैसे करते हैं ये मैं ऑलरेडी आपको बहुत बार पहले भी बता चुकी हूँ कि भाई अपना नेम लिखिएगा, उस पर आपको अपने साइन करने हैं, डेट डालनी है, तो वो सेल्फ अटेस्ट हो जाता है, यानी कि खुद के द्वारा आपने अटेस्ट कर दिया है, ठीक है।
फिर आपका क्या है, you are required to bring sufficient number of recent passport size photographs and documents showing proof of age. Married female candidate are required to bring their marriage certificate और certificate of change of name in the official gazette. देखिए जो भी आपके फोटोग्राफ्स हैं आप फोटोग्राफ्स लेकर जाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लेकर जाइएगा। और जो मैरिड हैं वो अपना मैरिज सर्टिफिकेट लेकर जाएंगी। फीमेल्स अगर नेम में चेंज है तो उस नेम चेंज का सर्टिफिकेट लेकर जाना है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका the aforesaid process may take 3 to 4 days. You will have to make your own arrangements for stay in Delhi during the above process process and no official accommodation will be provided. ये जो आपका मेडिकल होगा, डीवी होगा, इसमें कितना टाइम लग सकता है, 3 से 4 दिन का टाइम आपको लगेगा। तो जो भी जैसे बहुत दूर से बच्चे हैं जिनका दिल्ली में हुआ है तो वो अपना स्टे के लिए अपना पूरा देख लीजिए, आपको कोई भी अकोमोडेशन नहीं मिलेगा, कोई भी रहने की सुविधा डिपार्टमेंट की तरफ से नहीं दी जाएगी, आपको अपना इंतजाम स्वयं ही करना है, खुद ही करना है। तो 3 से 4 दिन प्रोसेस आपको लग सकता है। जो दिल्ली में रहते हैं उनको तो कोई दिक्कत नहीं है, जो बहुत दूर से जैसे आ रहे हैं उनका दिल्ली में है तो वो अपने 3 से 4 दिन का स्टे के लिए लेकर आए, ठीक है। The post of MTS is a general central service group C non gazetted की पोस्ट है आपकी, ये सारी चीज़ें दे रखी हैं, हाँ, अंडर the rules government, ठीक है। और आपका फ्रॉम टाइम टू टाइम आपको अलाउंसेज मिलेंगे, ये सारी चीज़ें। Appointment will be purely on a temporary basis. ये देखिए क्योंकि आपका ये प्रोविजनल ऑफर लेटर है, अपॉइंटमेंट लेटर है, तो इसमें अपॉइंटमेंट्स की जो कंडीशंस हैं, शर्तें हैं, वो भी दे रखी हैं। हम लोगों ने 2022 में भी काफ़ी अपॉइंटमेंट लेटर देखे हैं, प्रॉपर उसमें डिटेल में समझा भी था कि क्या-क्या कंडीशंस होती हैं, वही चीज़ें लिखी हैं कि भाई ये पोस्ट आपकी ग्रुप सी की है, नॉन गजटेड है, ठीक है। अपॉइंटमेंट जो है आपका पूरा टेम्पररी बेस पर है, ठीक है। फिर आपका क्या दे रखा है, officer will be on probation for two P, दो साल का प्रोबेशन पीरियड होता है, ये भी आप लोगों को पता है भाई, 2 साल प्रोबेशन पीरियड होता है। With regard to leave travelling allowance आपको मिलेगा, कंट्रीब्यूशन टू एनपीएस आपका कटेगा, ये सारी चीज़ें सब आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आपकी क्या कंडीशंस होती हैं सब आपको अच्छे से पता लग जाएगा। The candidate will not be entitled to travelling allowance for, <coughs> जब आप पोस्ट को ज्वाइन करने आएंगे तो आपको कोई भी ट्रैवलिंग अलाउंस नहीं मिलेगा, यात्रा भत्ता जिसे बोलते हैं वो नहीं मिलेगा, ठीक है। फिर आपका क्या है, if the candidate already employed should produce the relieving order. अगर आप कहीं पर पहले से एम्प्लॉयड हैं तो वही रिलीविंग ऑर्डर आपको देना पड़ेगा, वो सारी चीज़ें हो गई आपकी। It may also be noted that mere submission of willingness and other documents will not entitle, मतलब आपने ये सारी चीज़ें दे दी, इसका मतलब ये नहीं है कि आपका फाइनल अपॉइंटमेंट हो गया, वो सब कुछ वेरीफाई करेंगे, अभी प्रोविजनल ही रहेगा, बाद में फाइनल आपका होगा, ठीक है। It should be noted that the appointment is purely provisional. देखिए तीन चार लाइंस में आपका ये आ चुका है, प्रोविजनली है, मैं अभी आपका टेम्पररी है, ठीक है, and is subject to verification of the, अभी अभी आपका क्या होगा, सारी चीज़ें कास्ट सर्टिफिकेट वेरीफाई होगा, फिर आपका जो भी आपने क्वालिफिकेशंस भरी हैं, जो भी डिटेल्स आपने फिल कर रखी हैं, वो सबका आपका होगा। अगर आप नहीं पाए गए तो आपको टर्मिनेट कर दिया जाएगा, आपका अपॉइंटमेंट जो है कैंसिल कर दिया जाएगा, ये सारी चीज़ें। You should submit your joining report as soon as your report in this department, मतलब आपको you should submit your joining report as soon as you report in this department, मतलब आपको जल्द से जल्द इस डिपार्टमेंट में रिपोर्ट करना है, उतनी जल्दी आपकी ज्वाइनिंग होगी। The maximum period that can be allowed for allowed for reporting for duty is 15 days from the date of issue of appointment letter. Thereafter the other offer of would, would automatically lapse and you will have to claim over the post thereafter. ठीक है, पंद्रह दिन के अंदर आपको ज्वाइन कर रहा है। जब से ये, ये वाला जो नोटिस है, जिस दिन आपका आया है उसके पंद्रह दिन के अंदर आपको ज्वाइनिंग भी मिल जाएगी। तो बहुत ही फास्ट प्रोसेस किया है हेल्थ मिनिस्ट्री ने। अभी 2022 वालों का फाइनल हो नहीं पाया, दो हज़ार तेईस वालों को ज्वाइनिंग भी दे दी जा रही है। तो बहुत ही बढ़िया प्रोसेस चल रहा है 2023 का। देखिए पंद्रह दिन के अंदर आपको ज्वाइन भी करना होगा। पहले तो अट्ठाईस से पाँच तक आपका ये होने वाला है डीवी, फिर आपको ज्वाइनिंग के लिए भी जाना पड़ेगा। पंद्रह दिन के अंदर ज्वाइनिंग भी हो जाएगी डीवी के बाद, ठीक है। In case you accept this offer, government of India takes this opportunity to convey its good good wishes to you for a successful career in public services. In case if you are not interested to join the aforesaid post, please send your unwillingness. अगर आप इस जॉब को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, तो आपको अनविलिंगनेस भी अपनी देनी पड़ेगी। मेल के द्वारा आप दे सकते हैं ट्वेंटी नाइन्थ दिसंबर तक अपना, उनतीस दिसंबर तक क्या दे सकते हैं अपना, बता सकते हैं कि भाई मुझे ज्वाइन नहीं करना है, अपनी अनविलिंगनेस का वो बता सकते हैं मेल के थ्रू। इन्होंने मेल आईडी वगैरह सब मेंशन कर रखी है। ये चीज़ें हो गई। नीचे नाम वगैरह है कि किन के द्वारा ये भेजा गया है, Surya Prakash sign by your faithfully secretary हैं जो, ठीक है। अटेस्टेशन फॉर्म आपका आया है, देखिए इनक्लोज में क्या दे रखा है, टू अटेस्टेशन फॉर्म आपके आए हैं, चेकलिस्ट आई है एक, ठीक है, ये चीज़ें आपकी आई हैं, चेकलिस्ट आई है। तो ये तो आपका प्रॉपर हो गया डीवी का नोटिस। I hope आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। अभी भी अगर आपको कोई क्वेरी हो आप इस नंबर पर कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं। मेरा ही नंबर है, पर्सनल नंबर, कभी भी आप कॉल या मैसेज करके अपनी क्वेरी को पूछ सकते हैं, ठीक है। फिर आपका ये आया है, देखिए अटेस्टेशन फॉर्म जो कि उन्होंने बताया है कि इन्होंने भेजा है। देखिए अटेस्टेशन फॉर्म है, अटेस्टेशन फॉर्म कैसे फिल करते हैं इसकी भी प्रॉपर मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, 2022 के टाइम पर बनाई थी, तो आप देख लीजिएगा और उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप लोग देख लीजिएगा अगर आपकी कोई भी क्वेरी रहे तो। आइडेंटिटी सर्टिफिकेट आया है, कैरेक्टर आए हैं दो, आपको पता है दोनों ही निकलवाने हैं, दोनों पे प्रॉपर साइन करवाना है, ये सारी चीजें हैं। डिक्लेरेशन है मैरिड वाला, वो चीजें हैं, ठीक है। फिर आपका क्या आया है, ये चेकलिस्ट आई है। चेकलिस्ट में देखिए क्या है, ये पहली बार आया चेकलिस्ट वाला।
Document verification of SSC MTS 2023 batch, name है, रोल नंबर है, कैटेगरी, डेट ऑफ बर्थ, सारी आपकी चीज़ें, mobile number, email ID. Checklist में आपको क्या करना है, documents हैं, स्टेटस स्टेटस आपको उसके आगे लिखना है, yes no if applicable, yes करना है अगर आप लेकर गए हैं, अगर नहीं लेके गए हैं तो no. Latest passport size photos आपको दो लेकर जानी है, टेंथ के सर्टिफिकेट लेकर जाना है, ट्वेल्थ लेकर जाना है। ट्वेल्थ और ये सब क्या है, ऑप्शनल है, अगर आपका है तो लेकर जाइए, नहीं है तो नहीं लेकर जाइए। जैसे काफ़ी टेंथ के बच्चे भी होंगे, क्योंकि एसेंशियल क्वालिफिकेशन इस पोस्ट के लिए आपकी क्या थी, टेंथ थी, वही मैंडेटरी है, वो तो आपका होना ही चाहिए, बाकी ऑप्शनल रहता है, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएशन वो भी ऑप्शनल है। कास्ट कैटेगरी सर्टिफिकेट अगर आप हैं तो क्रूशियल डेट से पहले का होना चाहिए, ठीक है। और पर्सन विद डिसेबिलिटी है तो वही एक्स सर्विसमैन के लिए डिस्चार्ज बुक वगैरह। रेलेवेंट सर्टिफिकेट एज रिलैक्सेशन ले रहे हैं तो वही आपका हो जाएगा। एनओसी अगर आप कहीं किसी जॉब में हैं, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट हो जाएगा। Is name change अगर आपका है मैट्रिकुलेशन में तो वही एफिडेविट वगैरह आपका चलेगा। आधार कार्ड और पैन कार्ड दोनों ही लेकर जाने हैं, एक नहीं दोनों लेकर जाएंगे। तो ये जो पूरे थर्टीन आइटम्स की लिस्ट है, ये तेरह आइटम आपको लेकर जाने हैं। क्वालिफिकेशन में ऑप्शनल है, जो आपके पास है वो लेकर जाइए, कास्ट में आते हैं तो लेकर जाइए, यूआर हैं तो कोई मतलब ही नहीं है। फिर सिग्नेचर करेंगे आप अपनी डेट और प्लेस डालेंगे, ठीक है। तो ये पूरा आपका नोटिस था हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से 2023 का दूसरा अपॉइंटमेंट लेटर, इसको मैं बोलूँगी DV plus appointment letter. DV भी हो रहा है, साथ में पंद्रह दिन में आपको ज्वाइनिंग भी मिल जाएगी। जब आप डीवी करा कर आएंगे तो आपको पता लगेगा कि भाई ज्वाइनिंग के लिए भी वो आपको एक हफ्ते में बुला ले रहे हैं। तो बहुत ही बढ़िया है, फटाफट से टू जीरो टू थ्री का प्रोसेस चल रहा है। 2022 के लिए भी मैं बोलूँगी कि उनका भी, भी फटाफट से सभी डिपार्टमेंट्स करा दें और फाइनली कंप्लीट कर दें। 2022 की भी ज्वाइनिंग काफ़ी टाइम हो गया है, ढाई महीना हो चुका है। आ, तो मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरीके की इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको यहाँ पर मिलती रहेंगी एमटीएस के रिगार्डिंग। देखिए ये जो डीवी के नोटिस मैं आपको बता रही हूँ ना, ये बच्चे ही मुझे भेज रहे हैं, तो आप लोग भेजिएगा ताकि मैं और बच्चों को अपडेट दे पाऊँ। जैसे किसी कैंडिडेट ने मुझे ये भेजा है तो उनको भी मैं thanks बोलना चाहूँगी कि भाई आप लोग मुझे देते हैं। देखिए प्राइवेसी मैं सबकी हाइड कर देती हूँ, नेम वगैरह आपको है तो मैं हाइड कर देती हूँ, लेकिन इन्फॉर्मेशन मिल जाती है बच्चों को कि भाई कैसे क्या, अगर मैं कहीं शेयर भी करती हूँ तो सबकी प्राइवेसी हाइड रहती है, तो उसकी चिंता मत करिए। तो आप लोग भेज दीजिएगा ताकि मैं और बच्चों को भी अपडेट दे पाऊँ। जैसे इसके थ्रू आपको अपडेट मिल रही है, किसी कैंडिडेट ने भेजा है तो इसी तरीके से आप भी और बच्चों की हेल्प कर सकते हैं। मुझे भेजिएगा क्योंकि ये आपके मेल पर ही आएगा, तो आपसे ही मुझे अपडेट मिलेगी। तो ज़रूर शेयर करिएगा, कोई भी अपडेट अगर आपके पास आती है तो इस नंबर पर कॉल या मैसेज करके बता दीजिएगा। बाकी कोई क्वेरी है तो भी कॉल मैसेज कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में ज़रूर ऐड, ऐड हो जाइएगा, काफ़ी सारे बच्चे वहाँ पर ऐड भी हैं, तो आपको पता लग जाएगा भाई आपके डिपार्टमेंट के कौन-कौन से बच्चे हैं, आपके स्टेट के कौन से बच्चे हैं, ठीक है। तो फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। शाम को लाइव सेशन रहता है, लाइव डिस्कशन सेशन रहता है, कोई भी डाउट है आप लाइव में पूछ सकते हैं। तो शाम को मिलते हैं फिर, तब तक देखते रहिए, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.